वाइफ को लगता है कि उसके हस्बंड का अफेर चल रहा है तो एक लड़की को हायर करती है उसके हस्बंड को सिड्यूस कराने के लिए बात तब भी गड़ती है जब लड़की वाइफ से ही अपसेस्ट हो जाती है यही हमारी मुवी की स्टोरी लाइन है जिसका नाम है यह 2009 की थ्रिलर मुवी है तो चलिए मुवी एक्स्टोरी करना स्टार्ट करते है जिसका नाम है क्लोई है एक प्रस्टूट है तो हम से कहती है कि जो मैं करती हूं यह करने के लिए मुझे बहुत सारी चीजों का ध्यान रगना पड़ता है लोग की फैंटेसी में फुलफिल कैथरीग दिखाई जाती है, कैथरीग है हमारा और एक मेन कैरिक्टर है, यह एक गायनेकलॉजिस्ट है, यह एक कैथरीग के इंडरडॉक्शन का हजबन जिसका नाम है डेविड यहां से इंट्रोडेउस होता है डेविड यूनिवर्शिटी में एक प्रोफेसर है उसके स्टूडेंट्स वगिरा उसे बहुत पसंद करते क्योंकि हर स्टूडेंट से वह सही तरीके से करेक्ट कर पाता है आज डेविड का बर्थ्टे है वो आज भी लेक्चर देकर फ्राइट से घर आने वाला है उसके स्टूडेंट्स को मालूम है कि आज डेविड का बर्थ्टे है तो उसे कही बहार लेकर जाने के लिए उसे पूछते है डेविड उन्हें मना कर देता है वो गहता है कि मेरी फ्राइट है और मुझे मेरी फै पड़े पलोती है पार्टे में सब लोग डेविड का वेट कर रहे हैं तब देविड कैथरिंग को कॉल करते हैं उसे कहता है कि मेरी फ्राइट में इस हो चुकी है वो आज रात बहुत ही लेट घर आएगा यह जब कॉल चल रहा था तो डेविड अपने एक स्टूडेंट क उसके पास ही है वो माइकल पर चिला थी है और कहती है कि तुम्हारी गर्ल्फिंट यहां नहीं रह सकती है जब सुबहा होती है तब हम देखते हैं कि डेविड घर पर आ चुका है डेविड कैथरिन से स्वारी कहता है कैथरिन बोलती है कि मेरी ही गलती है मुझे तुम्हें पहले ही बता देना चाहिए था, डेविड को अपने बड़े अच्छे नहीं लगते, उसकी एज बढ़ती जा रहे है, तो उसे अच्छा नहीं लगता, कैथरीन ने डेविड के लिए एक स्कॉच की बॉटल as a gift लाई थी, वो एक्सपेक्ट करती है कि कैथरीन और डेविड आ माइकल कहता है कि मैंने डाट से कहा था, कोई भी प्रॉटलम नहीं है, कैथरीन माइकल को प्रोटेक्शन यूज करने के लिए गये दिया, इंडियन पैरेंट्स होते तो मार डालते है, कैथरीन नीचे आती है और डेविड का फोन बज होता है, वो जब चेक करती है, तब व में फ्रेंड्स के साथ डिनर के लिए बाहर आते हैं, यहां कैथरीन फ्रेक्शन अप होने के लिए वाश्रूम में जाती है, तो यह वहाँ वाश्रूम में कोई रो रहा है, कैथरीन को बुरा लगता है, और जो कोई भी रो रहा है, उसे वो टीशू वेपर देती है, वाश से गहती है कि अगर तुम चाहती हो तो तुम यह रख सकती हो कैथरीन ने अभी-अभी उसे जो काइडनेश दिखाया उसे एस रीपेव करना जाती है पर कैथरीन कहती है कि मुझे इसकी जरूरत नहीं है तुम्हें इसे रख लो अपना डिनर कंटेन्यू करने के लिए फिर से साथ मज़ा करते है फ्रेंड को चीज सही लगती है उससे लगता है पैसे देखकर सब कुछ अमारी नीट्स कंप्रेट हो जाती है और कोई इमोशनल अटेश्मेंट भी नहीं रहती यहां हम डिनर पर देख सकते हैं कि डेविड एक वेट्रेस से बहुत ही अच्छे से बात क कैथरीन को चीज खटकती है जब वो घर आते हैं तो कैथरीन डेविड से कहती है यह जो वेट्रेस थी क्या वो तुम्हें पसन आई तुम उसे फ्लेट कर रहे थे डेविड कहता है कि मैं सिर्फ फ्रेंडली था यह जो वेट्रेस वेगराते हैं इन्हें लोग अच्छे से नहीं करते हैं इसलिए मैं उनसे जरा अच्छे से बात करता हूँ अच्छी टीव्स देता हूँ इसमें गलत क्या है कैथरीन और बुश थी है क्या तुमने इंडेंशनली अपने फ्लाइट मिस कर दी थी डेविड कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है वो सिर्फ मिस हो गए मैं यह दूनों बात करती है और कैथरीन उसे ट्रिंक आफर करती है कैथरीन बोलती है के मेरी हजबन को तुम पसण आओगी वो पुष्ते है क्या तुम्हेरे हजबन के लिए ओरते तुम चूझ करती हो कैथरीन कहती है कि एसा कुछ भी नहीं है कैथरीन फिर अपनी प्रॉल्ल और Chloe उसे मिल सकती है यह सब information ने कहा था वैसा ही Chloe करती है वो David से जाकर बात करती है इसके बाद Catherine और Chloe एक काफे में मिलते है Chloe फिर बताती है कि क्या हुआ था वो कहती है कि तुमने जिसे कहा था वैसे डिविड न्यूस पेपर पढ़ रहा था मैं उसके पास गए और उससे मैंने शुगर मांगे फिर हम बात करने लग गए उसने मुझे पूछा कि क्या मैं स्टुडेंट हूँ और बहुत ही फ्रेंडली वेसे मुझसे बात कर रहा था उसने मुझसे जादा फ्लर्ट वेगरा नहीं किया वह बहु अपने हस्बंड को मुझसे मिलवाना चाहती हो कैथरिन फिर क्लोई को उसके पैसे देती है और बोलती है कि और एक बार हम ट्राय करकर देखेंगे इसके बाद यह सब हम खतम कर देंगे रात में भी डिवीड जब घर पर होता है तो अपने स्टूडेंट के साथ हस हस कर बा वो बहुत ही परिशान है माइकल पहले डिस्टब रहता था इसलिए उसे थेरेपिस्ट के पास भी वो भेशते हैं डेविड कहता है कि तुम वरी मत करो माइकल के डॉक्टर से मेरी बात हुई थी वो सब कुछ अब सही कर रहा है कैथरिन का टेंशन दूर करने के लिए इन दोनों की रिलेशनशीप पहले जिसी थी वैसे अब नहीं रही है डेविड को इस बात को लेकर बुरा रखता है वहता है कि हम दोनों ने एक दूसरे से इतनी दूरिया क्यों बना ली हम एक दूसरे को एरपोर्ट से पिक अप करते थे हमेशा एक साथ ही रहते थे हम दो इसके बारे में बताता है क्या लगता है कि शायद डेविड पर वह ऐसे ही शक कर रहे थे वह फिर से क्लोई को मिलती है कि तुम्हें फिर से डेविड को अप्रोच करने कोई भी ज़रूरत नहीं है मेरे लाइव में थोड़े प्रॉलम चल रहे थे इसलिए मुझे लग रहा उफर किया हम दोने एक दुसरे से बात करने लग गए उसके म्यूजिक के बारे में डेविड ने मुझे बताया वो पहले हैसिटन था पर उसने मुझे पूचा क्या वो मुझे किस कर सकता है हम दोने एक दुसरे के जब पास आय तब उसने मुझे मना कर दिया उसने कहा कि व तब Chloe पर बहुत ही वो नाराज हो जाती है, वो गहती है कि मैंने तुम्हें उससे सिर्फ बात करने के लिए कहा था, यह सब चीज़े करने के लिए नहीं और वहाँ से चेड़ कर वो निकल जाती है, Chloe उसे कहती है कि तुम जहाती क्या हो, यह मुझे समझ में नहीं आता, बाहर कैथरिन की गाड़ी पार्किंग में स्टक हो चुकी है, Chloe अपने बाइसिकल से जा रही होती है, पर रोड पर आई से, जिससे वो गिर जाती है, कैथरिन ने देखती है, और Chloe को हेल्प करने के लिए, वो इसे मलम पट्टी वगरा करती है, वो फिर उसे Chloe से कहती है, कि तुमा इन से मिलने के लिए माईकल भी आता है, Chloe और माईकल यह दोनों बात करने लग जाते है, क्लोई माईकल से कहती है, कि तुमारी नजर तुमारी मदर की तरह ही है, माइकल को यह सच नहीं लगता तो क्लोई कहती है कि तुम्हारी आखे तुम्हारी मदर से मैस्च नहीं करती है पर जिस तरह से तुम देखते हो एक स्टेर वो तुम्हारी मदर की तरह ही है यहाँ पर क्लोई माइकल से फ्लेट कर रही थी Chloe Catherine से मिलकर वहाँ से चली जाती है Michael भी Catherine के पास जबाता है तो Catherine उसे conversation करना start करती है पर Michael को अपनी mother से बात करने में कोई भी interest नहीं है Catherine को बहुत ही disappointed महसुस होता है इसके बाद next scene में हम देखते है Catherine अपने friends के साथ lunch कर रहे है तब उसे Chloe का message आता है इसमें Chloe ने लिखा है कि वो और David एक hotel में जा रहे है Catherine की friends बात कर रहे थी कि उनकी एक friend का affair चल रहा है Catherine भी थोड़ा सा distance maintain कर रहे है तो बुने रगता है Catherine का भी चक कर चल रहा है अब एक Chloe का message Catherine को आया है तब Catherine वहाँ से चली जाती है उस hotel room में पोच्छती है बेड़ वेकरा देखकर वो conclude करती है कि Chloe और David एक दुसरे के साथ intimate हो चुके है Catherine जब Chloe से पुछती है तब Chloe सब details डेविड और वो किस तरह से इस hotel तक आए यह सब उसे बताती है Catherine को बहुत ही बुरा रगता है इसके बाद यह दोनों नीचे आती है Chloe की खुश्व बहुत ही अच्छी है तो Catherine पुछती है कि कौन सा सेंट है Chloe कहती है कि एक lotion है यह lotion Catherine के हाथ परो लगाती है Catherine कहती है कि हम दोनों एक दुसरे से बहुत प्यार करते थे एक दुसरे की बिना कोई भी moment हम नहीं बिता दे थे Catherine Chloe से पुछती है क्या तुमने भी कभी यह feel किया है Chloe कही थी कि हाँ Catherine को बहुत बुरा लगता है और वो रोने लगती है Chloe उसे जरा समालती है उसके पास आकर उसे directly kiss कर लेती है Catherine को यह सही नहीं लगता और वहाँ से चली जाती है रात में Michael का performance था तक Catherine और David दोनों आये हुए है पर एक दूसरे से वो दूर बेटते है बात में David Catherine के पास आता है और उसके हाथ को kiss करता है वो यह perfume smell करता है और कहता है कि यह बहुत ही अच्छा है Catherine कहती है कि यह एक lotion है Catherine David पर और भी नाराज हो जाती है उसे लगता है कि यही smell Chloe से भी आ रही थी David कितना pretend करता है Catherine डिस्टब होकर रात में Chloe के पास आती है यह दोनों एक दूसरे के साथ intimate हो जाती है Catherine Chloe को बहसे देती है और वो फिर से Chloe से नहीं मिलने वाली मूवी के फर्स में जो hairpin Chloe Catherine को देना चाती थी वो फिर से निकाल दिये वो Catherine को कहती है कि यह मेरी ही hairpin है मेरी मदर ने मुझे दी थी जब हम पहली बार मिले थे तब है hairpin में तुमें देना जाती थी Chloe फिर से Catherine से मिलना जाती है पर Catherine को भी promise नहीं करती है यह तोनों Catherine की घर के बाहर ही एक cab में थे Chloe ने Catherine का घर देख लिया है Catherine जब घर में इंटर करती है तो David कहता है कि वो कौन है David को लगता है कि Catherine का किसी के साथ affair चल रहा है वो बुछता है कि क्या तुम उससे पयार करती है Catherine कहती है कि इससे क्या फरक पड़ेगा डेविड कहता है कि पूरी रात तुम घर से बाहर थी कैतरीन कहती है कि तुमारी तरह में सिक्रेटिव नहीं रह सकती जो भी लड़की तुमें मिलती है उससे तुम फ्लर्ट करने लग जाते हो पता नहीं क्या क्या करते हो ये दोनों बहुत चकटते है नेक सुबा हम देखते कैतरीन जब अपने क्लिनक पर है तब उसे क्लोई का एक इमेल आया है इस इमेल में जब क्लोई और कैतरीन इंटिमेट हुए थे इसके एक फोटो है थोड़ी दिन में क्लोई कैतरीन से मिलने के लिए आती है उसके लिए फूल भी लाती है Chloe Catherine से गहती है कि हम दोनों में जो हैं यह बहुत ही यूनिक है Chloe के मन में Catherine को लेकर सरा feelings आ चुकी है वो Catherine के साथ एक relationship बनाना चाहती है Catherine के थी कि कल राट अच्छी थी पर वो एक ही बार का था हम फिर से कभी भी एक दूसरे से नहीं मिलेंगे Catherine को लगता है कि Chloe उसे शायद blackmail कर रही है Chloe को बहुत सारे पैसे देती है और वहाँ से जाने के लिए कहती है Chloe को बहुत ही hurtful महसूस होता है इसके बाद next scene में हम देखते है Chloe directly Michael के पास आई हुई है माइकल से उसने बात की थी और माइकल की music taste के बारे में भी उसे पता है माइकल को जो artist पसन है इस artist की वो CD लाती है माइकल Chloe को देखकर surprise होता है ये दोना एक दुसरे से सही से बात करते है माइकल घर आकर ये songs लगाता है जब Catherine ये सुनती है तब उसे लगता है कि Chloe घर पर है क्योंकि उसे Chloe के songs के बारे में पता था वो disturb होकर सब जगा पर Chloe को ढूनती है इसके बाद Chloe का उसे call आता है Chloe उसे कहती है तुमारे husband का मुझे फिर से call आया था आज वो मुझे इन लिमेट नहीं होना चाहता था उसे emotional support की ज़रूरत थी उसने मुझे कहा कि जब वो मेरे साथ होता है तब उसे लगता है कि तुम पर वो cheat कर रहा है Catherine को याजिब लगता है Chloe को रात में एक जगा पर वो बुलाती है रात में Catherine कैफे में जाकर वेट कर रही है यह हम देखते हैं कि उसने डेविड को भी बुलाया था वो डेविड को कहती है कि हम दोनों को एक दूसरे से honest रहना चाहिए जो भी हमने किया है हमें admit कर लेना चाहिए वो फिर डेविड से बुछती है कि तुमने flight means कर दी थी उसके बारे में मुझे बताओ डेविड कहता है कि ठीक है मैंने तुमसे जूट कहा था मेरा retirement एक-एक साल आगे आता रहता है उसे retire होना अच्छा नहीं लगता अपने काम से वो पैयर करता है उसे काम करना अच्छा लगता है वो कहता है कि मुझे बड़े पसंद नहीं है इसलिए मैंने जान भुझ कर flight मिस करती थी उसके बाद मेरे student के साथ मैं ड्रिंक करने के लिए गया था वो यहाँ clear करता है कि मैं सिर्फ ड्रिंक करने के लिए गया था मैं और मेरे student के बीच में ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था जैसा तुम सोच रही हो यह सब वो Catherine को explain ही कर रहा था तब ही Chloe वहाँ आ गए Chloe ने डेविड को जब notice किया तब वहाँ से वो जली गए डेविड Catherine से पूछता है कि वो कौन थी डेविड को Chloe के बारे में कुछ भी पता नहीं है Catherine realize करती है कि डेविड के बारे में Chloe सब को जूट कह रही थी Catherine अब confess करती है वो कहती है कि मेरा जो affair था वो खतम हो चुका है मैंने जो भी किया वो unexpected था और सब कुछ मैंने अब खतम कर दिया है डेविड इस पर बहुत ही नाराज होता है वो खता है कैसे कैसे तुम कर सकती हो मैंने हमेशा तुमसे प्यार किया है तुम्हें क्या लगता है मुझे कोई chances नहीं मिले पर मैंने अपने आप पर काबू रखा था तुमने मुझे मेरे काम से बुला लिया और ज्यादा कुछ मुझे बता भी नहीं रही हो गुसा होकर वहाँ से जाने लगता है कैथरिन उसके पीछे पीछे आती है कैथरिन ने जो भी सब किया था लोईन ने उसे पैसे दिये थे डेविड से मिलने के लिए यह सब चीजे वो डेविड को समझाती है वो फिर अपने आपको explain करती है वो गहती है कि जैसे जैसे तुमारी age बढ़ती जा रही है वैसे तुम और भी beautiful होते जाते हो तुमारे सामने मैं थोड़ी भी beautiful नहीं दिखती यह सब सोच कर कैथरीन को बहुत ही बुरा लगता है इन दोनों में कोई भी relationship नहीं रही तो कैथरीन कही थी है कि यह मेरी eagle थी है जब उसकी pregnancy हुए तब उसे लगा कि वो अब beautiful नहीं रही वो डेविड से अपना distance बनाने लग गए और वहाँ से सब कुछ गलत होने लग गया वोवी में हमने देखा है कि डेविड जब कैथरीन का lotion smell करता है तब उसने पहली बार ही smell किया है यहाँ कैथरीन को पता चल जाना चाहिए था कि डेविड और क्लोई के बिज में कुछ भी नहीं है पर वो मानने के लिए ready नहीं थी डेविड कैथरीन को समझ लेता है उसे वो माफ कर देता है इसके बाद रात में हम देखते है कि क्लोई कैथरीन के घर के बाहर आ जाती है माइकल उसे दिखता है और यह दोनों बात करने लगते है माइकल उसे अपना घर दिखाता है क्लोई फिर उसके साथ intimate हो जाती है उसे कहती है कि तुम्हारी मदेर के रूम में हम चलते है जब रात में कैथरीन घर पर बोच्छती है तो उसे शौक लगता है वो माइकल को रूम से बाहर निकाल देती है कैथरीन बहुत ही गुसा है क्लोई को घर से बाहर निकल जाने के लिए कहती है क्लोई कहती है कि तुम मुझे पैसे देखकर भगा नहीं सकती हम दोनों में जो है यह बहुत ही यूनिक है क्लोई ज़रा confused भी है वो एक अच्छे लड़के को डेट करना चाहती है माइकल उसकी डेटिंग लाइफ के लिए एक अच्छा लड़का हो सकता है मुवी के फर्स में हमने देखा था क्लोई वास्रूम में रो रही थी उसने बाहर आकर कहा कि आदमी बहुत ही घटिया होते है वो पहले ही हर्ट हो चुकी थी कैथरिन ने उसे ज़रा सिंपती दी कैथरिन को लेकर उसमें फिलिंग्स डेवलप हो गए क्लोई को माइकल कैथरिन की तरह ही लगता है तो कहती कि मुझे उससे डेट करना है कैथरिन उसे समझाने की कोशिश करती है कि तुम जो भी कर रही हो यह बहुत ही गलत है वो गहती है कि हमारे बीच जो भी हुआ वो ठीक है पर मेरे हजबन से ही मैं बैर करती हूँ क्लोई कुछ भी सुनने के लिए रेडी नहीं है उसे समझ में ने आ रहा कि वो क्या करेगी क्याथरिन ने माइकल को रूम से बाहर निकाल दिया था वो अंदर आने के कोशिश कर रहा था पर आ नहीं पा रहा वो बैक डोर से क्लोई और क्याथरिन के पास पहुचता है क्लोई बहुत ही डिस्टब हो चुकी है उसकी हेरपीन वो निकाल दिया एक शार्प आपजेक्ट है क्याथरिन के गले पर उसने लगाया हुआ है अचानक से माइकल वहाँ पहुच जाता है और क्याथरिन क्लोई को धक्का देती है इस धक्के की वज़े से क्लोई खिड़के से बाहर गिरने वाली है वो अगर चाहती तो अपने आपको समाल सकती थी पर वो रिलाइज करती है क्याथरिन उसकी कभी भी नहीं हो सकती है वो फिर हाथ छोड़ देती है और नीचे गीर कर मर जाती है मूवी के लास्ट सीन में हम देखते है क्याथरिन ने जो हेरपीन पहनी है एक क्लोई की है क्लोई की हमेशा से वीच थी क्याथरिन उसकी हेरपीन पहने क्याथरिन ने पूरी की है क्याथरिन ने भी इसकी रिस्पेक की है और वो हमेशा ये हेरपीन अपने हेर्स पर लगा दिये यहीं मूवी एंड होती है आज का वीडियो हम यहीं खतम करते हैं अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा बहुत सारी मुविज लेकर आता रहता हो तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नडूशन आइकों दबने मत भूले फिरसे मिलेंगे और एक नहीं मुविए के साथ तब ते के लिए थैंक्यो और आप अपने आपका खैल रखे